Hello everyone, welcome back to the channel. मेरा नाम है शिखा और आज हम पढ़ेंगे अपनी Class 11th की poem the voice of the rain by Walt Whitman. और ये जो पोइट का नाम है ये याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है एज वेल एज पोएम का नाम, क्योंकि यही आपके क्वेश्चन पेपर में सबसे पहला क्वेश्चन होने वाला है कि what is the name of the poem and the name of the poet. ठीक है, तो ये आप याद कर लेना। और अब बिना किसी देरी के स्टार्ट करेंगे अपनी पोएम को। स्टार्ट करने से पहले तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें, अगर आपको कोई भी डाउट आए तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करके DM कर सकते हैं। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए जिसके अंदर आपको नोट्स भी मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिलेंगे, मतलब all in one combined PDF चाहिए तो वो आपको मिल जाएगी Telegram पर। थर्डली, अगर आपको Regular Test Series में पार्टिसिपेट करना है तो you can follow me on whatsapp channel too. तीनों के link Instagram, Telegram and WhatsApp के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Make sure you follow on all the three platforms. Now we'll starting our poem the voice of the rain. अच्छा, ये जो फर्स्ट स्टैंजा है वो पढ़ो। And who art thou said I to the soft falling shower से लेकर eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. अब यहाँ पे who art दो का क्या मतलब है, who are you, ठीक है। एटर्नल का मतलब जो कभी ख़त्म नहीं हो सकता, इम्पैल्पेबल का मतलब जिसको हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते, ओके। तो यहाँ पर ऊपर वाली लाइंस में पोएट जो है वो सॉफ्ट फॉलिंग शॉवर को या फिर soft falling, soft falling shower यानी कि रेन से पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो, बारिश से पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो। तो इसका जवाब देते हुए बारिश कहती है, वो भी बहुत अतरंगी से, अ, मिजाज में या फिर मैनर में, कि the rain said that it was the poem of the earth. Rain कहती है, बारिश कहती है कि मैं, मैं जो हूँ धरती की कविता हूँ और मैं कहाँ से आती हूँ, ज़मीन से आती हूँ, मैं ज़मीन से राइज करती हूँ, उगती हूँ और बॉटमलेस सी, बॉटमलेस ओशन मतलब जिस समुंदर का कोई भी बॉटम नहीं है, कोई भी अंत नहीं है, वहाँ से मैं बॉटमलेस ओशन से और ज़मीन से उगती हूँ। और किस फॉर्म में उगती हूँ, वेपर की फॉर्म में यानी कि गैस की फॉर्म में, ठीक है। नेक्स्ट स्टैंजा पे आते हैं। Upward to the heaven wrens vaguely form D से लेकर and all that in them without me were seeds only latent unborn तक, ठीक है। अब वेंस का मतलब क्या होता है, वेयर। वेगली का मतलब क्या होता है, नॉट क्लियरली। डिसेंट का मतलब नीचे, कम डाउन, ठीक है, नीचे आती है। लेव मतलब कि वॉश यानी कि धोना, ओके। एटॉमिक्स मतलब कि स्मॉल पार्टिकल्स। लेटेंट मतलब कि हिडन यानी कि छुपा हुआ, ओके।
या फिर ब्यूरीड, दफनाया हुआ है। अब यहाँ पर रेन जो है, बारिश जो है, वो पोइट को कहती है कि वो उगती तो कहाँ से, राइज कहाँ से होती है, लैंड और बॉटमलेस ओशन से, वो भी वेपर की फॉर्म में। फिर वो धीरे धीरे ऊपर जाती है स्काई की तरफ, वेपर की ही फॉर्म में, यानी कि गैस की ही फॉर्म में। और जैसे ही वो स्काई पे, स्काई की तरफ पहुँच जाती है, वहाँ पर वो अपनी गैसियस फॉर्म चेंज कर लेती है और वो बन जाती है पानी की बूंद, गैस से सीधा लिक्विड बन गई, ठीक है। कहती है कि वैसे तो हमारी फॉर्म चेंज हो जाती है, मतलब गैस से लेकर लिक्विड हो जाती है, लेकिन हम चीज़ वही सेम रहते हैं, ठीक है। अब रेन जो है वो धरती पर आती है ताकि वो हर चीज़ धो सके, वॉश कर सके, जो सूखा आया है उसको भी धो सके, और पानी जल प्रोवाइड करती है हमारी धरती को, ठीक है। जितनी भी धूल मिट्टी है, स्मॉल पार्टिकल है अर्थ पर, वो सब धो डालती है। और अर्थ के अंदर जितने भी बीज हैं जो उगने वाले होते हैं उनको उग, उगाने में हेल्प करती है, ठीक है, पानी प्रोवाइड करके। It gives life to the seed, बीजों को ये क्या देती है, लाइफ, जीवन देती है। नेक्स्ट स्टेंजा पे आइए। And forever by day and night I will I give back life to my own origin से लेकर रेक डी और unrecked dew duly with love returns तक। यहाँ पर रेक डी और अनरेक डी का क्या मतलब है? It means whether cared for और नॉट केयर्ड फॉर, कि आप केयर करो या ना करो, लेकिन वो रेन को कोई भी असर नहीं डालती है। और nor the poet if someone listen to the rain और नॉट, और ना ही वो पोइट को कोई असर डालेगी कि अगर आप केयर, रेन की केयर करो या ना करो, और कोई रेन को सुनता है या नहीं सुनता है, ठीक है। अब बारिश कहती है कि दिन और रात मैं हर टाइम में जीवन प्रोवाइड, जीवन प्रदान करती हूँ, केयर देती हूँ, एनरिच करती हूँ अर्थ को, और वाटर देती हूँ, जिस किसको, जिस जगह से मैं पैदा हुई हूँ, ओरिजिनेट हुई हूँ। The rain keep enhancing the beauty and the purity of the earth. Earth की जो भी प्योरिटी है या फिर जो भी ब्यूटी है वो बढ़ाती रहती है रेन, ठीक है। और ये जो है एक लाइफ साइकिल प्रिपेयर करती रहती है। रेन जो है एक कविता की तरह है, एक गाने की तरह है, जो कि अपने बर्थ प्लेस से आया है, जो कि धरती से आया है। जैसे कि सिंगर ऑफ द हार्ट, जैसे कि हार्ट ऑफ द सिंगर, जैसे एक सिंगर का हार्ट होता है, वैसे ही रेन भी जो है अपनी बर्थ प्लेस से ओरिजिनेट होती है और वो एक गाने की तरह है, ठीक है। And travel to fulfil the earth need, और वो ट्रैवल करती है ताकि जहाँ से उसने जन्म लिया है उसी की वो ज़रूरतें पूरी कर सके, ठीक है।
It finally comes back to the place, वो फाइनली जैसे बारिश जो है जहाँ से वो जन्मी वो वहीं पर चली गई, ठीक है, वो उसी जगह पर वापस आ जाती है पानी की फॉर्म में, रेन ड्रॉप्स की फॉर्म में, ठीक है। Whether it is damaged और नॉट, चाहे वो रेन डैमेज हुई है या नहीं हुई है, वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन जहाँ से वो जन्मी थी वहीं पर आ जाती है। And with a lot of love to its birth place, और वो अपनी बर्थ प्लेस को बहुत ज़्यादा प्यार करती है। अब इस पोएम के लिटरेरी डिवाइस देखेंगे, पर्सोनिफिकेशन। अब पोएट जो है किसी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग्स की खासियत दे रहे हैं, क्वालिटी दे रहे हैं। जैसे कि रेन जो है वो नॉन लिविंग थिंग है, बट उसे अर्थ की पोएम बताया गया है, अर्थ की वॉइस बताया गया है, ठीक है। मतलब रेन जो है वो as a non living thing है, बट वो बोल तो सकती नहीं है, लेकिन फिर भी वो इंसानों जैसे बोल रही है। मेटाफर, मेटाफर क्या होता है? जब दो चीज़ों के बीच में इनडायरेक्टली कंपैरिजन किया जाए, ठीक है। जैसे I am the poem of the earth, मैं जो हूँ धरती की पोएम हूँ, और रेन को कंपेयर किया गया है कविता से। हाइपरबोल, हाइपरबोल का मतलब क्या होता है? बहुत अजीब तरीके से बड़ा चढ़ाकर स्टेटमेंट बोली गई, बहुत बड़ी स्टेटमेंट, जैसे कि बॉटमलेस सी, ऐसा समुद्र जिसका कोई बॉटम ना हो। इमेजरी मतलब कि कोई ऐसी कोई चीज़ पढ़ के हमारे दिमाग में एक इमेज बन रही है, जैसे सॉफ्ट फॉलिंग शॉवर, यानी कि हमारे दिमाग में रेन बनने लग गई, तो ये इमेजरी है। तो इसी के साथ साथ हमारी पोएम खत्म होती है। आई होप आपको समझ में आया होगा। So if you like the video and explanation then please like, share, comment and subscribe the channel.